BOL INDIA, सच की आवाज, अब सच देखेगा इंडिया।
छोटी सी उम्र और काम बहुत बड़ा। राहुल भारद्वाज डायरेक्टर, प्रोड्यूसर, एक शॉर्ट फिल्म बनी थी, एक थी नर्स। मैं राहुल से जानना चाहूँगा कि आपको एक थी नर्स फिल्म बनाने की प्रेरणा कहाँ से मिली और कैसे मिली?
देखिए सर, जब ये कोरोना आया तो कोरोना काल में मैं मुंबई में था। उस वक्त एक खबर आई थी कि मोदी जी ने ये घोषणा किया था कि कोरोना वॉरियर्स को 50 लाख रुपए हेल्थ बीमा के तौर पे दिया जाएगा। तो मेरे मन में ये ख्याल आया कि अगर कोई गरीब परिवार की लड़की जो नर्स की भूमिका में कार्यरत है और उसको जब ये खबर देख रही होगी, उस वो गरीब परिवार की लड़की और उसकी ड्यूटी अगर कोरोना वार्ड में लगी है तो वो उसके मन में अगर कि ख्याल आया कि अगर मैं मर जाऊँ इससे इससे कि संक्रमित होकर के अगर मैं मर गई तो मेरे घर वालों को 50 लाख रुपए मिल जाएगा। तो ऐसा ख्याल मेरे मन में आया तो मैं मैंने फिर मेरे जो गुरुजी कहता हूँ मैं, जिन्होंने मुझे हाथ पकड़ के चलना सिखाया इस इंडस्ट्री में, उनका नाम करण कश्यप। तो फिर मैंने सर से डिस्कस किया कि सर मैं इस फिल्म, इस विषय में काम करना चाहता हूँ। तो सर ने मुझे काफ़ी हिम्मत दी कि बिल्कुल ठीक है तुम करो। तो मैं वहाँ मुंबई से जब सिवनी आया तो मैंने प्लान किया और मैंने फिर अपना कंसेप्ट था, मेरा ये कंसेप्ट था, मैंने उसका वन लाइन लिख के और उसको तैयार करके फिर मैंने निवेदन किया करण कश्यप सर से कि सर मुझे इसका प्लॉट तैयार करके दीजिए। तो उन्होंने स्क्रीन प्ले पूरा लिख कर के दिया और उसके बाद मैंने फिर यहाँ सिवनी में फिर हम लोगों ने एक टीम बनाई छोटी सी। हम मेनका राय जी से संपर्क हुआ हमारा हमारा संपर्क संजय शूटर फिल्म्स यहाँ पे जिनके ऑफिस में सारा काम हुआ है इस फिल्म का, यहीं सिवनी से हैं। इसमें शुभम यादव हैं जिन्होंने सिनेमाटोग्राफी किया है। तो इस टाइप से हम लोगों ने तैयारी किया और उसके बाद में ये फिल्म बनाई।
पैदा आप सिवनी में हुए हैं, लेकिन
जी, मैं पैदा मैं पैदा कानीवाड़ा में हुआ हूँ सर। जी।
कानीवाड़ा में हुए हैं, लेकिन मुंबई चले गए।
जी सर।
और जब फिल्म बनाने का आपके दिमाग में आया तो आपको फिर सिवनी याद आई।
नहीं, सिवनी याद नहीं, मैं मैं कह सकता हूँ कि वो मेरी कर्मभूमि है मुंबई। मुंबई सपनों का शहर है। बहुत लोगों को मुंबई ने बहुत कुछ दिया है, लेकिन मुंबई को आप आप मुंबई के लिए समर्पित होना पड़ेगा तो आपको मुंबई बहुत कुछ देती है। तो ऐसा कोई ख्याल नहीं था। कोरोना काल था, जब यहाँ पे लौट के आए तो हमने ये पहले से भी मेरे मन में था कि सिवनी के लिए कुछ करना है, लेकिन कैसे करना है वो सही वक्त मुझे समझ में नहीं आया था। लेकिन मेरे को लगा कि ये सही समय है। तो अब हम ये प्रयास कर रहे हैं। आगे हमारी कुछ फिल्म मेकर्स से चर्चा हुई है। एक ओटीटी प्लेटफॉर्म है, नया ओटीटी प्लेटफॉर्म है ऑरा मैक्स ओटीटी, जो ऑरा मैक्स एंटरटेनमेंट के बैनर में लगभग फरवरी माह से यहाँ पे फिल्मों की वेब सीरीज़, दो वेब सीरीज़ आ रही हैं सिवनी के कुछ कलाकार।
सिवनी में।
जी, तो सिवनी मैं प्रयास कर रहा हूँ कि मुंबई के फिल्म मेकर सिवनी में आकर के काम करें। तो अभी हमारा यही उसमें डिस्कशन चल रहा है। और जी।
अच्छा, ये जो फिल्म बनी थी आपकी, एक थी नर्स, इसको हज़ारों लाखों लोगों ने देखा होगा, सराहा भी होगा।
जी। जी।
आपने अभी बताया कि ये आपने बाहर फ़िल्म फेयर में इसको पहुंचाया है, कहाँ कहाँ गई है?
जी। फ़िल्म फेयर नहीं सर, ये फ़िल्म फेस्टिवल होते हैं जो कि हर वर्षों के अनुसार यहाँ खजुराहो इंटरनेशनल फ़िल्म फेस्टिवल होता है, जहाँ यहाँ छठवां फ़िल्म फेस्टिवल था, वहाँ पे मेरी फ़िल्म गई थी, वहाँ ऑफिशियल सिलेक्शन हुआ था उसका और सात दिवसीय ये महोत्सव में आ, मेरी ये फ़िल्म लगी वहाँ पे। तो वहाँ के जो फ़िल्म मेकर थे उन्होंने फ़िल्म को देखा, बहुत अच्छे क्रिटिक्स लोग बैठे थे वहाँ पे, उन्होंने देखा और इस फ़िल्म की तारीफ़ किया। वहाँ के ऑर्गेनाइज़र हैं राजा बुंदेला जी, वहाँ पे चिड़ियाघर के डायरेक्टर थे वो अनिल दुबे जी हैं, वो उन्होंने इस फ़िल्म की काफ़ी तारीफ़ की और इसको अच्छा प्यार मिला। इसके अलावा हम लोगों ने इस फ़िल्म को यूएसए में global film and music film festival होता है, वहाँ पे भी भेजा, उसका ऑफिशियल सिलेक्शन हुआ था। तो जिसमें अभी मैं जूम ऐप के ज़रिए उन्होंने एक मीटिंग रखी थी, उसमें भी मैं सम्मिलित हुआ था। मैं वैसे तो मुझे अंग्रेजी नहीं आती, मैं कम पढ़ा लिखा हूँ, मेरे मेरा ग्रेजुएशन बहुत कम है, नौवीं फेल हूँ मैं। क्या हुआ कि प्राइमरी स्कूल में पढ़ाई की है, जब मैं पढ़ता था उस समय स्कूल में ए बी सी डी नहीं आई थी, तो जब हम छठवीं में गए तो छठवीं में हमने चेहरा देखा अंग्रेजी का, तो वो भी ई बी सी डी करके पढ़ते थे। जी, कान्हीवाड़ा में छठवीं में पहुंचा।
कान्हीवाड़ा में ही पर।
प्राइमरी स्कूल तो मेरा कान्ही तहसील टोला था, वहाँ पे शरीता सरिता मिश्रा जी मैडम थी। तो उस वक्त जब हमने देखा ये अंग्रेजी का चेहरा, तो वो भी अच्छे से नहीं आती थी। लेकिन अब लगता है कि हमने पढ़ाई ना करके कितनी बड़ी गलती की है। आज हम सीख रहे हैं, अंग्रेजी सीखने की कोशिश कर रहे हैं, तो अब कुछ समझ भी जाते हैं। जी।
फ़िल्म छोटी थी,
जी सर।
उसमें आपने सिवनी के कलाकार लिए।
सारे सिवनी के कलाकार।
मान लीजिए फ़िल्म बड़ी बनाते हैं आप, तो सिवनी के ही कलाकार लेंगे या फिर मुंबई से उतार देंगे?
जी। नहीं, सिवनी में भी ऐसी प्रतिभाएं हैं जो फ़िल्म के लिए, और ऐसी प्रतिभाएं हैं सिवनी की माटी की खुशबू में है। हमारी सिवनी ने अनेकों कलाकार दिए हैं मुंबई को, जैसे एहसान कुरैशी हैं, ऋतु पाठक हैं और अनेकों कलाकार हैं जिनका मुझे शायद नाम भी नहीं पता। लेकिन सिवनी में ऐसे भी कई कलाकार हैं, लेकिन उन्हें आगे आना होगा। लोग अभी उतने अच्छे से फ़िल्म को नहीं समझ सक समझ पाते हैं। लोग मुंबई के लोगों को देखते हैं, सलमान खान, शाहरुख खान को देखते हैं, वो फ़िल्म अब मुंबई की फ़िल्में अब छोटे शहरों में आ रही हैं। तो मेरा भी ये प्रयास है कि मुंबई के फ़िल्म मेकर्स सिवनी में आकर के काम करें। सिवनी में बहुत सारी ऐसी ऐसी लोकेशंस हैं जिनमें शूट किया जा सकता है। वैसे भी अभी बालाघाट में शूटिंग चल रही थी, अभी विद्या बालन की शेरनी करके फ़िल्म थी, अभी सारणी में वो धाकड़ फ़िल्म की शूटिंग होने वाली है कंगना रनावत की। तो मैं भी ये चाहता हूँ कि हमारी सिवनी में फ़िल्मों का निर्माण हो, यहाँ के कलाकारों को एक रोज़गार मिले और कला दिखाने का, अपने अभिनय प्रदर्शन दिखाने का मौका मिले।
जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।